दिन में दस लड़के मेरे आगे पीछे गिरते हैं, मुझे किसकी जरूरत है?
परफ्यूम की। बाय बाय टाटा।
यार क्या हाल चाल आप सभी के। अरे यार हंसते रहा करो। आज हम देखेंगे कुछ पापा के परे और कुछ पापा की परियां जो कि देखते ही देखते उड़ गईं। मेरा मकसद सिर्फ आपको हंसाना है, आपको हंसना है, मौज करनी है, किसी भी बात को दिल पर नहीं लेना है। सब्सक्राइब बटन को काला करो। तो फिर बढ़ते हैं वीडियो की ओर। अब यहाँ देखो एक बंदा गैस सिलेंडर लेकर आ रहा था जिससे कि वो नहीं उठाया जा रहा था, और तभी एक पापा का परा और papa ki pari आती हैं और भाई पापा का परा और ये बंदा बहुत चालाक थे। इन्होंने यार एक साथ सिलेंडर को नहीं उठाया, पूरा सिलेंडर भाई papa ki pari को उठा दिया और भगा दिया कि जाओ लेकर जाओ, हम लोग मौज करते हैं, चार पैग लगाते हैं, क्योंकि यार हमारे देश में बहुत ही तेजस्वी लोग भरे पड़े हैं। यार इस बस को देखो, ये थी लेडीज बस, इसमें सिर्फ लेडीज ही जा सकती हैं। भाई साहब ने सोचा कि चलो कुछ सवाल जवाब करते हैं लेडीज से, और तभी जो हुआ यार देखो आप।
बस और ये सिर्फ महिलाओं के लिए है, टिकट भी महिला काटती है, क्या बात है। तो चलिए किसी सखी से बात करते हैं। हैं दीदी, कहाँ जा रही हैं आप?
आंटी कहाँ जा रहे हो यार? <laughs> सुनकर मज़ा आ गया भाई, ये क्या हो रहा है, मतलब कि लेडीज़ बस में बंदे ही घुसे पड़े हैं और भाई साहब ने भाई मतलब कि यार तारा रारा हो गई, तारा रारा। अगर अपनी भाषा में समझाऊं तो बस में आंटियों के साथ साथ आंटे भी घुसे पड़े थे। और इस आंटे को देखो यार, आंटा जी सोच में पड़ चुके हैं कि ये क्या हो गया यार, कितने तेजस्वी लोग हैं, लेडीज की बस में ही घुसे पड़े हैं। लेकिन जो भी हो देखकर मजा आया।
और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
अब यार यहाँ देखो, इनको देखकर आपकी हंसी नहीं रुकेगी। ये मतलब कि रैली थी कानपुर की, मोदी जी की रैली थी यार। और तभी मैं ये पत्रकार यहाँ पर पहुँच गई और इसने एक आंटी से पूछा कि यहाँ पर क्यों आए हो, कोरोना बढ़ रहा है, क्यों आए हो। और तभी आंटी ने जो बोला ना यार देखो आप।
बताया गया चलिए पचास गज जमीन मिल रही है।
हाँ, कौन बुलाया है?
अरे भैया जो ले लेके आए हैं। हाँ? लेके आए हैं ना, वो बोले चलो पचास गज जमीन मिलेगी।
ये बताया गया है कि पचास गज जमीन मिलेगी है।
वाह मोदी जी वाह।
यार इस आंटी को ये बोलकर लाया गया है घर से कि चलो चलो पचास गज ज़मीन मिल रही है। यार आपके वहाँ भी ऐसा ज़रूर होता होगा, मुझे यकीन है हमारे यहाँ भी ऐसा ही होता है। चलो भाई वो नेता हमें हज़ार रुपया दे देगा, वो दे देगा, नौकरी दे देगा, यार छोकरी दे देगा यार। इसलिए भाई लोग भागे भागे चले जाते हैं और बेचारे भाषण सुनते हैं और कहीं ना कहीं यार वो उनको उसको ही वोट दे देते हैं, लेकिन मिलता यार कुछ भी नहीं है। मुझे तो हैरानी हो रही है, ये बोल कर लाया गया कि चलो पचास पचास गज ज़मीन मिल रही है यार, <laughs> कितनी हैरानी की बात है। यानी कि सभी अपने फ़ायदे के लिए आए होते हैं लोग कि चलो पचास गज ज़मीन मिलेगी, नौकरी मिलेगी यार, लेकिन तभी भाई मिलता मिलता कुछ नहीं है, सिर्फ हलवा पूरी मिलता है और वो भी कभी कभी। अगर यार आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना।
तो चलो यार अब इसको देखो, इस बंदे का भाई कुछ नहीं हो सकता, ऐसे बंदों का कुछ भी नहीं हो सकता, ये मर जाएंगे ऐसे ही।
खत्म।
तो चलो यार मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की वीडियो को देखकर आपको बहुत ही मजा आया होगा, इसलिए सब्सक्राइब बटन को काला करो, हंसते रहा करो। आप सभी है ना, मिलते हैं नई वीडियो में।